हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रुपिंदर और आप सबका बहुत स्वागत है Cooking with Rupinder पर।
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दो तरह की Lassi की रेसिपी। इसमें से पहली रेसिपी है Chikoo lassi की और दूसरी है आलू बुखारे की Lassi. तो फ्रेंड्स, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको ये दोनों ही रेसिपीज़ बहुत ही पसंद आने वाली हैं। तो चलिए देखते हैं और जल्दी से बनाते हैं। तो जी, चीकू की Lassi बनाने के लिए हमें चाहिए दो चीकू, एक कटोरी दही और कुछ क्यूब्स हमें चाहिए बर्फ़ के। और लेंगे हम एक कप दूध का और पिसी हुई चीनी, आप नॉर्मल वाली चीनी भी ले सकते हैं। तो चलिए एक ब्लेंडर में हम डाल लेते हैं चीकू और अब डाल रहे हैं इसमें दही। साथ में ही हम ऐड कर देंगे इसमें आइस क्यूब्स। चीनी डाल दी मैंने, दो से ढाई चम्मच आप डाल दें। तो चलिए इसे ब्लेंड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, चीकू जो है ये बहुत ही good source of vitamins, minerals, potassium, magnesium, ऐसा क्या है जो इसमें नहीं होता, तो इसे तो आपको अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए। तो यहाँ पे अब मिला दिया मैंने दूध, अच्छे से कर लेते हैं ब्लेंड। तो लीजिए, हो गई हमारी चीकू की Lassi तैयार, बहुत ही टेस्टी। फ्रेंड्स, एनर्जी का ख़जाना है ये Lassi, तो इसे तो आपने ज़रूर ट्राई करना ही है। चीकू जो होते हैं ना, ये antioxidants होते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, ये आपकी बोन्स के लिए बहुत अच्छे होते हैं, आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो बस फिर आपको पता ही है कि इसे <laughs> खाना तो ज़रूर चाहिए। तो चलिए अब इसे गार्निश कर देते हैं, थोड़े से चिया सीड्स डाल देते हैं इसके ऊपर। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो गाइज़, आपके साथ जो दूसरी रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ वो है आलू बुखारे की Lassi, जिसे कि हम इंग्लिश में Plum कहते हैं। तो चलिए इसे भी बना लेते हैं। तो जी यहाँ पर लिए हैं मैंने तीन आलू बुखारे, बहुत ही फ्रेश आलू बुखारे हैं ये, और इन्हें हम चॉप कर लेते हैं। इनका जो छिलका है वो नहीं उतारेंगे हम, क्योंकि अगर छिलका उतार दो ना तो फिर इसका जो कलर है वो बड़ा डल सा हो जाता है, तो मैं कभी छिलका नहीं उतारती हूँ। तो बस इस तरह से आप स्लाइस कर लें। तो फ्रेंड्स, अगेन जो आलू बुखारा होता है ये भी बहुत ही, इसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। तो इस तरह से मैंने इन्हें काट लिया स्लाइसेस में। तो चलिए आलू बुखारा तो कट गया। और अब हमें चाहिए एक कटोरी दही, चीनी और कुछ क्यूब्स बर्फ़ के। तो चलिए एक ब्लेंडर में हम आलू बुखारा डाल लेते हैं।
और ऐड कर रही हूँ मैं इसमें दो से ढाई चम्मच चीनी के और एक चौथाई चम्मच हम डालेंगे इसमें काला नमक। फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी Refreshing lassi होती है ये, बहुत ही टैंगी बनती है क्योंकि इसमें तीनों फ्लेवर होते हैं, मीठा भी, खट्टा भी और नमक भी। तो नमक डालने से क्या होता है कि इसका जो टेस्ट है वो बैलेंस हो जाता है और बहुत ही गर्मी के मौसम में जब आप इसे पीते हैं ना तो बस आपका आत्मा तक संतुष्ट हो जाती है इसे पीने के बाद। तो इस तरह से हमने इसे ब्लेंड कर लिया पहले, ताकि जो छिलके वो अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएं। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दही। तो मैं यहाँ पर मिला रही हूँ डेढ़ कटोरी दही की। और अब इसमें डाल देते हैं हम आइस क्यूब्स। और दोबारा से इसे हम ब्लेंड कर लेंगे। तो बस कुछ सेकंड्स में हो गई हमारी Lassi तैयार। तो चलिए इसे भी हम पोर कर लेते हैं ग्लासेस में। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये दोनों रेसिपीज़ बहुत अच्छी लगी होंगी और आप इन्हें ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर आप इन्हें ट्राई करते हैं और आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये Lassi की रेसिपीज़ कैसी लगी हैं। तो अब मैं इनके ऊपर डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ आलू बुखारा। पीते वक्त जब ये मुंह में आता है ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।